नमस्कार, मैं हूं वैष्णवी। Bihari news में आपका स्वागत है। सबसे पहले आप लोगों को Bihari news की तरफ से Holi की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज है 25 तारीख, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज है रंगों का त्योहार Holi. CM Nitish ने प्रदेशवासियों को दी बधाई। Loksabha चुनाव के दौरान बूथ के आसपास इंटरनेट सेवा रहेगी बंद। दो दिन बंद रहेगा Nature Safari and Wild Life Zoo. Bhajpa को लोगों ने शिक्षा सहित कई मुद्दों पर दिए सुझाव। प्रदेश में आज कई जगहों पर बारिश की संभावना। इन पांच उपाय से छुड़ाएं Holi के रंग के दाग। आज इन दो टीमों के बीच होगा आईपीएल 2024 का मुकाबला। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Delhi Subordinate Services ने दसवीं पास के लिए निकाली भर्ती। Delhi Subordinate Services Selection Board द्वारा भर्ती निकाली गई है। इस recruitment ड्राइव के तहत कुल 414 पदों पर भर्ती होगी। एप्लीकेशन लिंक खोल दिया गया है। अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 19 अप्रैल 2024 है। इसकी आधिकारिक वेबसाइट dssssb.delhi.gov.in है। इस भर्ती प्रक्रिया के माध्यम से driver, lab technician, pharmacist, auxiliary nurse, midwife, draughtsman, store keeper, sanitary inspector जैसे तमाम पदों पर योग्य कैंडिडेट्स की नियुक्ति होगी। अलग अलग पदों के तहत दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन पास लोग भी आवेदन कर सकते हैं। भर्ती से संबंधित सटीक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को जरूर देख लें। आज है रंगों का त्योहार Holi. CM Nitish ने प्रदेशवासियों को दी बधाई। मालूम हो कि आज के दिन में लोग एक दूसरे को रंग लगाकर से अपनी खुशियां जाहिर करते हैं। इसके साथ ही आज के दिन सभी के घरों में विभिन्न प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन भी बनाए जाते हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रदेश एवं देशवासियों को रंगों के त्योहार Holi की बधाई एवं शुभकामनाएं दी हैं। मुख्यमंत्री ने अपने शुभकामना संदेश में कहा है कि Holi सामाजिक समरसता का प्रतीक है। Holi का यह पवित्र त्योहार राज्यवासियों की जिंदगी में खुशियों का नया रंग लेकर आएगा। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे रानीगंज वृक्ष वाटिका के बारे में। रानीगंज वृक्ष वाटिका बिहार राज्य के अररिया जिला मुख्यालय से 30 किलोमीटर पश्चिम में स्थित है। यह बिहार की राजधानी Patna से 310 किलोमीटर उत्तर पूर्व में एवं फारबिसगंज फोरलेन से दक्षिण कुरसोला जाने वाले एस एच सतहत्तर के पूरब किनारे 25 किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है। यह स्थल बिहार सरकार द्वारा अधिसूचित वन भूमि है। रानीगंज वृक्ष वाटिका क्षेत्र को पूर्व में हसनपुर बालूधीमा के नाम से जाना जाता था।
दो सौ नवासी एकड़ में फैले इस क्षेत्र को प्राकृतिक वन क्षेत्र के रूप में विकसित किया गया है। इसके परिवर्तित स्वरूप को पर्यटकों के आवश्यकता अनुसार आकर्षक रूप प्रदान किया गया है। वर्तमान में रानीगंज वृक्ष वाटिका बिहार राज्य का एक अत्यंत दर्शनीय मनोरम पर्यटन स्थल, प्रकृति एवं स्वास्थ्य प्रेमियों के लिए आदर्श स्थल और शोधार्थियों हेतु अध्ययन स्थल के रूप में निर्मित किया गया है। बीजेपी ने जारी की उम्मीदवारों की पांचवी सूची, बिहार के तीन सांसदों का टिकट कटा। बीजेपी ने Loksabha उम्मीदवारों की पांचवी सूची जारी कर दी है। बीजेपी की लिस्ट में तीन सांसदों का टिकट कटा है। बक्सर से अश्विनी चौबे, मुजफ्फरपुर से अजय निषाद और सासाराम से छेदी पासवान का टिकट काट दिया गया है।
और जिन्हें टिकट मिले हैं वो इस प्रकार हैं।
पश्चिम चंपारण से डॉक्टर संजय जायसवाल, पूर्वी चंपारण से राधा मोहन सिंह, मधुबनी से अशोक कुमार यादव, अररिया से प्रदीप कुमार सिंह, दरभंगा से गोपाल जी ठाकुर, मुजफ्फरपुर से राजभूषण निषाद, महाराजगंज से जनार्दन सिंह सिग्रीवाल, सारण से राजीव प्रताप रूडी, उजियारपुर से नित्यानंद रॉय, बेगूसराय से गिरिराज सिंह, Patna साहिब से रविशंकर प्रसाद, पाटलिपुत्र से रामकृपाल यादव, आरा से आर के सिंह, बक्सर से मिथिलेश तिवारी, सासाराम से शिवेश राम, नवादा से विवेक ठाकुर और औरंगाबाद से सुशील कुमार सिंह को बीजेपी ने उम्मीदवार बनाया है। दो दिन बंद रहेगा Nature Safari and Wild Life Zoo. Nature Safari and Wild Life Zoo दो दिन बंद रहने वाला है। सोमवार को साप्ताहिक छुट्टी रहती है। वहीं मंगलवार को Holi के कारण Nature Safari and Wild Life Zoo बंद रहेगा। इसके बाद बुधवार से सफारी का सामान्य रूप से संचालन किया जाएगा। वहीं सोमवार को साप्ताहिक बंदी के दिन सफारी के रख रखाव से लेकर संचालन की गतिविधियों को देखा जाएगा। सभी चीजों की जांच पड़ताल की जाएगी, साथ ही इसे चुस्त दुरुस्त किया जाएगा। मालूम हो कि आम लोगों के लिए Nature Safari एडवेंचर का एक अच्छा साधन है। इन पांच उपाय से छुड़ाएं Holi के रंग के दाग। आज पूरा देश Holi का त्योहार मना रहा है। ये हिंदुओं का एक महत्वपूर्ण त्योहार है। Holi को रंगों का त्योहार कहा जाता है। सभी इसे धूमधाम से मनाते हैं, लेकिन इस पर्व में Holi के रंग के जिद्दी दाग लग जाते हैं जो सभी को खूब परेशान करते हैं। इसे छुड़ाने के लिए कुछ तरीके अपनाए जा सकते हैं। रंग को छुड़ाने के लिए नींबू, मुल्तानी मिट्टी, उबटन, पपीता का प्रयोग कर सकते हैं। वहीं बालों के रंगों को छुड़ाने के लिए दही और बेसन में पेस्ट का प्रयोग किया जा सकता है। पपीता के टुकड़े को काट कर हल्के हाथों से रगड़ें। इसके बाद उसे गर्म पानी से धो लें। इससे रंग निकल जाएगा। उपटन में दही और बेसन के पेस्ट को तैयार करके लगाना भी अच्छा उपाय है।
Loksabha चुनाव के दौरान बूथ के आसपास इंटरनेट सेवा बंद रहेगी। आगामी Loksabha चुनाव के दौरान बूथ के आसपास इंटरनेट सेवा बंद रहने वाली है। 100 मीटर के दायरे में इंटरनेट का संचालन संभव नहीं हो पाएगा। इससे जुड़ी हुई गाइडलाइन जारी कर दी गई है। चुनाव आयोग के द्वारा कहा गया कि मतदान वाले दिन केंद्र के आसपास 100 मीटर के दायरे में इंटरनेट सेवाओं को पूरी तरह बंद कर दिया जाएगा। इसको लेकर सभी तरह की जानकारी जिला निर्वाचन पदाधिकारी को दे दी गई है। गाइडलाइन का पालन करने की बात कही गई है। चुनाव आयोग की ओर से राजनीतिक दलों के द्वारा तैनात किए गए पोलिंग एजेंट के मोबाइल फोन को जब्त कर लिया जाएगा। स्वच्छ, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण वातावरण में चुनाव संपन्न कराने को लेकर चुनाव आयोग ने ये गाइडलाइन जारी किए हैं। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे रोशन सेठ के बारे में। रोशन सेठ ओबीई एक ब्रिटिश भारतीय अभिनेता, लेखक और थिएटर निर्देशक हैं, जिन्होंने यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत में काम किया है। रोशन सेठ ने अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत 1960 में यूके में की थी, लेकिन वो एक्टिंग छोड़कर एक पत्रकार के तौर पर काम करने के लिए भारत आ गए। 1980 में उन्होंने अपना कमबैक किया। वो Oscar award winning film Gandhi में भी नजर आए। इस फिल्म में वो जवाहरलाल इस फिल्म में वो जवाहरलाल नेहरू के किरदार में थे। उनके काम को काफी पसंद किया गया था। वो बेस्ट सपोर्टिंग रोल के लिए बाफ्टा अवार्ड के लिए भी नॉमिनेट हुए थे। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया। उन्नीस सौ तिरानवे में रोशन ने टेलीविजन की mini series the Buddha of Suburbia में हारून की भूमिका निभाने के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ पुरुष अभिनेता के रॉयल टेलीविजन सोसाइटी पुरस्कार से नवाजा गया था। इसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने फ्लाइट में बाबा की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला। आपके फोन में सेव होने चाहिए ये तीन जरूरी नंबर। अक्सर लोगों के साथ कई तरह की ठगी हो जाती है। ऐसे में उन्हें पता नहीं होता कि इसकी शिकायत कहाँ कर सकते हैं। कई बार शिकायत करने में देरी भी हो जाती है। आज हम आपको तीन ऐसे नंबर बताने जा रहे हैं जो आपके मोबाइल फोन में जरूर सेव होने चाहिए। आजकल हर काम डिजिटली होता है, फिर चाहे किसी को पैसे भेजने हो या फिर कोई टीवी या फ्रिज ऑर्डर करना हो, हर चीज की पेमेंट ऑनलाइन की जाती है। इसी का फायदा ऑनलाइन ठगी करने वाले भी उठाते हैं, जिन्हें हम साइबर क्रिमिनल कहते हैं। ऐसे में आपके मोबाइल में 1930 नंबर जरूर सेव होना चाहिए। आमतौर पर देखा जाता है कि शॉपिंग के दौरान कई तरह के फ्रॉड किए जाते हैं। दुकानदार कई बार एक्सपायरी चीजें दे देते हैं, वहीं कुछ एमआरपी से ज्यादा दाम पर चीजों को बेचते हैं। ऐसे में आप अपने मोबाइल में 1915 नंबर को सेव करके रखें। अक्सर देखा गया है कि जब भी आप कोई काम करवाने सरकारी दफ्तर जाते हैं तो वहां पर रिश्वत मांगी जाती है। बिना इसके कोई काम नहीं होता। ऐसे में आप इसकी शिकायत 1064 पर कर सकते हैं।
अप्रैल से होगी अग्निवीर की लिखित परीक्षा, जान ले परीक्षा से जुड़ी ये जरूरी बातें। अग्निवीर की लिखित परीक्षा इस बार 22 अप्रैल को होगी। इसके लिए कुल पांच सेंटर बनाए गए हैं। मुजफ्फरपुर में तीन, दरभंगा और समस्तीपुर में एक एक सेंटर बनाए गए हैं। अग्निवीर परीक्षा के एडमिट कार्ड पर ही परीक्षा केंद्रों के नाम लिखे होंगे। अग्निवीर सेना में भर्ती के लिए करीब उन्नीस हजार अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। करीब उन्नीस हजार अभ्यर्थियों ने अग्निवीर सेवा सेना में भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है। शुक्रवार की मध्यरात्रि सेना की आधिकारिक वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन बंद हो गया। परीक्षा के दौरान युवाओं को टाइपिंग टेस्ट से भी गुजरना होगा। परीक्षा से तीन दिन पहले एडमिट कार्ड जारी होगा। इसका लिंक मोबाइल और ईमेल पर आ जाएगा। सेंटर पर एडमिट कार्ड लेकर जाना है। आधार कार्ड या पैन कार्ड भी साथ में होना अनिवार्य है। Holi में डॉक्टरों को अस्पताल में लगी अनिवार्य ड्यूटी। लोगों को जरूरी इलाज की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए Holi के दौरान राज्य भर में अस्पतालों में आवश्यक दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। अस्पतालों में आवश्यक इमरजेंसी सेवा बाधित न हो, ये बात सभी जिलों से स्वास्थ्य विभाग द्वारा कही गई है। जिन डॉक्टरों की ड्यूटी जिस भी हॉस्पिटल में है, वहां उनकी उपस्थिति को अनिवार्य कर दिया गया है, ताकि Holi के दिन भी आने वाले इमरजेंसी केस का सही समय पर उचित इलाज किया जा सके। सिविल सर्जन से कहा गया है कि सभी अस्पताल अधीक्षक और प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों को इससे संबंधित जरूरी निर्देश जारी किए गए हैं। भाजपा को लोगों ने शिक्षा सहित कई मुद्दों पर दिए सुझाव। भाजपा के लोगों ने कई तरह के सुझाव दिए हैं। दरअसल भाजपा ने लोगों से कई तरह के सुझाव मांगे थे। इसमें बिहार के लोगों ने अपराध पर नियंत्रण लगाने, दो से अधिक बच्चों पर सख्त मापदंड, शिक्षा, रोजगार, जनसंख्या नियंत्रण, न्यायालय में न्याय संबंधित कार्यों में तेजी लाने संबंधित अन्य मुद्दों को घोषणा पत्र में शामिल करने की मांग की है। चुनावी रथ के जरिए भाजपा लोगों से सीधा जुड़ेगी और सुझाव लेगी। बीजेपी को 30 दिनों में 4 लाख से अधिक सुझाव मिले हैं। बीजेपी ने सुझाव अभियान को लेकर अपने प्रचार गीत से शुरू किया था। वहीं घोषणा पत्र जारी करने से पहले बीजेपी ने 38 जिलों में 8000 से अधिक जगहों पर बैठक की थी। प्रदेश में आज कई जगहों पर बारिश की संभावना। प्रदेश में कई जगहों पर बारिश के कारण तापमान में बदलाव देखने को मिल रहे हैं। कई जगहों पर तो ठंडी हवाओं का रुख भी तेज देखने को मिल रहा है। Holi में भी प्रदेश में कई जगहों पर बारिश की संभावना जताई गई है। प्रदेश में जिन जिलों में बारिश की संभावना है, उनमें सीतामढ़ी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार शामिल है। इन जगहों पर मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश की भी संभावना है। आपके क्षेत्र का मौसम कैसा है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं।
बांका में गिट्टी लदे ट्रक से भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद हुई। बांका जिले के बौसी एसडीपीओ अर्चना कुमारी एवं धनकुंड थाना अध्यक्ष मंटू कुमार के नेतृत्व में चलाई गई छापामारी अभियान के दौरान धनकुंड थाना के समीप जगदीशपुर सनहौला मुख्य मार्ग के समीप गिट्टी लदी ट्रक से भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद किया गया है। मामले को लेकर धनकुंड थाना अध्यक्ष ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि गिट्टी लदे ट्रक से अवैध शराब की तस्करी की जा रही है। सूचना मिलते ही जगदीशपुर सनहौला मुख्य मार्ग पर नाकाबंदी करते हुए छापामारी अभियान चलाया गया। छापामारी अभियान के दौरान गिट्टी लदी एक ट्रक को रोककर उनकी सघन तलाशी किया गया। उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को आवंटित हुआ चुनाव चिन्ह। पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा ने रविवार को ऐलान किया कि उनकी पार्टी राष्ट्रीय लोक मंच को चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि उनके द्वारा गठित पार्टी को निर्वाचित आयोग के तरफ से चुनाव चिन्ह दे दिया गया है। इनकी पार्टी को भरा हुआ गैस सिलेंडर चुनाव चिन्ह आवंटित किया गया है। कुशवाहा ने कहा कि आगामी Loksabha election में हमारी पार्टी एक सीट पर चुनावी मैदान में होगी। इस बार काराकट सीट से हमारी पार्टी राष्ट्रीय लोक मंच भरा हुआ गैस सिलेंडर चुनाव चिन्ह के साथ मैदान में उतरेगी। हमारी पार्टी को निर्वाचन आयोग के तरफ से कॉमन सिंबल दिया गया है। अब हम जल्द ही अपने कैंडिडेट के नाम की आधिकारिक ऐलान करेंगे। राजद सुप्रीमो लालू यादव नहीं माने मनाएंगे Holi, इस वजह से दिल्ली हुए रवाना। राजद सुप्रीमो लालू यादव इस बार Holi नहीं खेल रहे हैं। दरअसल वे अपनी पोती का जन्मदिन मनाने दिल्ली के लिए रवाना हो रहे हैं। Holi में लालू और उनका परिवार Patna में नहीं रहेगा। लालू और राबड़ी देवी की पोती कात्यायनी का जन्म 27 मार्च को हुआ, जिसे बड़े ही धूमधाम के साथ दिल्ली में मनाने की तैयारी है। पोती के जन्मदिन में शामिल होने के लिए लालू राबड़ी दिल्ली रवाना हो गए हैं। उनके साथ तेजस्वी यादव, मीसा भारती सहित परिवार के कई लोग दिल्ली रवाना हुए। दिल्ली जाने से पहले लालू, तेजस्वी और मीसा भारती ने बिहार की जनता को Happy Holi कहा। लालू परिवार ने प्रदेशवासियों को Holi की शुभकामनाएं दी। चिराग ने चाचा पशुपति को लेकर कह दी ये बड़ी बात। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान रविवार को Patna पहुंचे। Patna पहुंचने पर पार्टी के कार्यकर्ताओं ने एयरपोर्ट पर जोरदार स्वागत किया। चिराग पासवान ने पीएम मोदी के साथ साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी और अपने कार्यकर्ताओं को भी धन्यवाद दिया। कहा कि बिहार में 40 से 40 सीटें जीतकर प्रधानमंत्री को की झोली में डालेंगे और 400 पार के लक्ष्य को भी पूरा करेंगे। वहीं चाचा पारस पर कहा कि यह गठबंधन के भीतर क्या बात हुई है, यह मेरी जानकारी में नहीं है। पार्टी से अलग होने का फैसला चाचा पशुपति पारस का था। आगे वो क्या करेंगे यह फैसला वही लेंगे।
जदयू की प्राथमिकता सदस्यता से इस्तीफा देने के बाद इस नेता ने थामा राजद का हाथ। दरभंगा से पूर्व विधायक डॉक्टर फराज फातमी और जेडीयू के राष्ट्रीय महासचिव मोहम्मद अली अशरफ फातमी ने हाल ही में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू को छोड़ने की घोषणा की थी। जेडीयू की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। इसके पीछे उन्होंने नैतिक मूल्यों को आधार बताया था। अब मोहम्मद अली अशरफ फातिमी और फरहाज फातिमी ने राजद का दामन थाम लिया है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने जेडीयू से आए दोनों मुस्लिम नेताओं को राजद की सदस्यता ग्रहण कराई। बता दें कि जेडीयू के राष्ट्रीय महासचिव अली अशरफ फातमी केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। उन्होंने जेडीयू पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया। दोनों नेताओं को राबड़ी आवास में राजद की सदस्यता दिलाई गई। इस मौके पर राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, मीसा भारती सहित राजद के तमाम वरिष्ठ नेता मौजूद थे। पूर्णिया सीट पर पप्पू यादव ने कही ये बात। जेडीयू एमएलए बीमा भारती आरजेडी में शामिल हो गई हैं। इसके बाद पूर्णिया सीट को लेकर घमासान मच गया है। इस सीट से कांग्रेस नेता पप्पू यादव पहले से ही दावा कर रहे थे। वहीं इस राजनीतिक उलटफेर पर पप्पू यादव ने रविवार को कहा कि मैं एक परिवार के विश्वास, आशीर्वाद और एक पार्टी की विचारधारा से जुड़ा हुआ हूं। ये सारी जिम्मेदारियां अब उस पार्टी के नेतृत्व की है। मैं कोसी में काम कर रहा हूं। पिछले दो वर्षों से सीमांचल और पांच वर्षों से पूरे बिहार में काम कर रहा हूं। लालू यादव चाहते थे कि मैं मधेपुरा से चुनाव लड़ूं, लेकिन मैंने इसे ठुकरा दिया। मैंने उनसे कहा कि मैं पूर्णिया नहीं छोड़ सकता। पप्पू यादव ने कहा कि लालू यादव चाहते थे कि मैं आरजेडी में शामिल हो जाऊं। जदयू ने भागलपुर से गोपाल मंडल की जगह इन्हें दिया टिकट। खुद को टिकट बांटने वाला बताने वाले गोपाल मंडल का दावा उस समय हवा हवाई साबित हो गया। गोपाल मंडल कई बार सार्वजनिक रूप से दावा कर चुके थे कि भागलपुर सीट से वही चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अब उनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया है। भागलपुर का टिकट अपनी जेब में होने का दावा करने वाले विधायक गोपाल मंडल को जेडीयू ने जोरदार झटका देते हुए अपने सीटिंग एमपी अजय मंडल को फिर से भागलपुर के चुनावी रण में उतार दिया है। गोपाल मंडल भागलपुर जिले के ही गोपालपुर से जेडीयू विधायक हैं और इस बार भागलपुर से लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते थे। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक टिकट को लेकर गोपाल मंडल आरजेडी के संपर्क में भी है। हालांकि प्रत्यक्ष तौर पर वो इससे इनकार कर चुके हैं। उन्होंने कहा था कि मैंने भागलपुर से चुनाव लड़ने के आरजेडी के ऑफर को नकार दिया है। बिहार में भाकपा माले ने चुनाव को लेकर की खास तैयारी। बिहार में भाकपा माले ने चुनाव को लेकर खास तैयारी की है। मालूम हो कि विधानसभा में ये चौथी सबसे बड़ी पार्टी है। इसके 12 विधायक हैं। वहीं वहीं Loksabha चुनाव में भाकपा माले के 40 स्टार कैंपेनर मैदान में होंगे। Holi के बाद पार्टी की ओर से इसकी सूचना जारी की जाएगी। दिल्ली में छात्र संघ के नेता सेक्रेटरी रवि रॉय सहित उनकी सोशल मीडिया की पूरी टीम जेएनयू की ओर से पार्टी के अध्यक्ष चुनावी मैदान में होंगे। बिहार में पार्टी के 10 से ज्यादा संगठन के नेता चुनावी मैदान में सहयोग करेंगे। जानकारी के अनुसार महागठबंधन में सीटों के बंटवारे के बाद चुनाव प्रसार और तेज हो गया है। महिलाओं को भी बूथ पे जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। आज इन दो टीमों के बीच होगा आईपीएल 2024 का मुकाबला। 25 मार्च यानी आज बंगलोर चिन्नास्वामी में आईपीएल 2024 का छठा मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और पंजाब किंग्स के बीच देखने को मिलेगा। अपना पहला मुकाबला दोनों ही टीमें खेल चुकी हैं। आरसीबी को पहले मैच में चेन्नई से छह विकेट से शिकस्त मिली थी, तो वहीं दूसरी ओर शिखर एंड कंपनी ने दिल्ली को चार विकेट से धूल चटाई थी। ऐसे में इस मुकाबले को जीतकर आरसीबी अपना जीत का खाता खोलना चाहेगी। बारिश को लेकर भी संभावनाएं जताई जा रही थी, लेकिन अब सोमवार को रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और पंजाब किंग्स के बीच एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेले जाने वाले मैच को लेकर डरने की कोई बात नहीं है। बारिश होने की संभावना न के बराबर है। आपके मुताबिक आज के इस मुकाबले में किस टीम का शानदार प्रदर्शन देखने को मिल सकता है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। स्वामी विवेकानंद ने सिस्टर निवेदिता को अठारह में ब्रह्मचर्य की दीक्षा दी थी। देश के पहले हेलीकॉप्टर एस फिफ्टी फाइव को उन्नीस सौ चौवन में दिल्ली में आज ही के दिन उतारा गया था। टीम इंडिया 2007 में विश्व कप वनडे क्रिकेट से बाहर आज ही के दिन हुआ था। आज ही के दिन राजस्थान के बीकानेर की तनुश्री पारीक ने 2017 में देश की पहली सीमा सुरक्षा बल की महिला अधिकारी बनकर देश और प्रदेश का गौरव बढ़ाया था। 1838 में आज ही के दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष विलियम वेडरबर्न का जन्म हुआ था। 1943 में आज ही के दिन भारतीय कवि तेज राम शर्मा का जन्म हुआ था। 1948 में बॉलीवुड के मशहूर कलाकार फारूक शेख का जन्म आज ही के दिन हुआ था। 1905 में प्रसिद्ध भारतीय राजनेता मिर्जा राशिद अली बेग का जन्म भी आज ही के दिन हुआ था। सन 1931 में आज ही के दिन प्रसिद्ध समाज सेवी, कुशल राजनीतिज्ञ और स्वतंत्रता सेनानी गणेश शंकर विद्यार्थी का निधन हुआ था। आज के दिन को गणेश शंकर विद्यार्थी बलिदान दिवस के रूप में भी मनाया जाता है।
दुकानदार के एमआरपी से अधिक रुपए लेने पर ऐसे करे शिकायत। दुकानदार अगर एमआरपी से अधिक रुपए लेता है तो इसकी शिकायत की जा सकती है। इसके लिए शिकायत कंज्यूमर हेल्पलाइन के WhatsApp number eight eight zero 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 one nine one five पर टोल फ्री नंबर वन नाइन वन फाइव पर किया जा सकता है। बताया जाता है कि शिकायत करने से पहले अगर आप इसकी जानकारी दुकानदार को देंगे तो वो ऐसे ही सामान को कम कर देगा। मालूम हो कि कंज्यूमर हेल्पलाइन पर शिकायत के बाद आरोपी दुकानदार के खिलाफ कार्रवाई की जाती है और जांच के बाद आरोपी दुकानदार पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। वहीं एमआरपी से अधिक रुपए लेने पर दुकानदार के खिलाफ शिकायत करनी चाहिए। कक्षा तीसरी और कक्षा छठी के पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तकों में होगा बदलाव। सीबीएसई तीसरी और छठी कक्षा के लिए राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एक अप्रैल से शुरू हो रही शैक्षणिक सत्र 2024-25 के लिए नया पाठ्यक्रम जारी करेगा। अन्य कक्षाओं के पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तकों में कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। इस बात की जानकारी सीबीएसई के अधिकारियों ने दी है। संबद्ध स्कूलों को सीबीएसई ने एक पत्र भेजा है। इस पत्र के जरिए कहा गया है कि तीसरी कक्षा और छठी कक्षा के लिए पाठ्यक्रम और पाठ्य पुस्तकों पर काम चल रहा है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हाल ही में इंटरनेशनल क्लाइंट डे कब मनाया गया? Option A 19 March, option B 20 March, option C 21 मार्च या ऑप्शन डी 22 मार्च। इसका सही उत्तर है 19 मार्च। हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने डिजिटल प्लेटफॉर्म त्रिनेत्र लॉन्च किया है? Option A Bihar, option B Orissa, option C Delhi या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। इसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश। हाल ही में कहां भारत के पहले इंदौर एथलेटिक्स और जलीय केंद्रों का उद्घाटन किया गया? Option A Orissa, option B Chennai, option C Bhubaneswar या ऑप्शन डी अयोध्या। इसका सही जवाब है भुवनेश्वर। मेगास्थनीज द्वारा इंडिका में उल्लेखित चार नगरों में बिहार का कौन सा नगर था? Option A Takshashila, option B Pataliputra, option C Ujjain, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है पाटलिपुत्र। अठारह के विद्रोह की Patna में शुरुआत किसके नेतृत्व में हुई? Option A Tekri Naresh, option B Babu Kunwar Singh, option C Pir Ali या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है पीर अली। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, गोनर शर्मा, बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद साकिर हुसैन, अनवर करीम खान, सादुल्लाह पालवी, आसिया, उमेश ऋषिदेव, रवि कुमार राम, राम शंकर सिंह, दीपक कुमार, मुकेश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप Holi कब और कैसे मना रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।